Hello friends, welcome to civil guru, आज के video में हम foundation की quantity एकसल में कालते हैं वो देखने वाला हैं, मैंने एक आगे भी video बनाया था, excel में जो quantity है foundation की कैसे निकालते हैं उसके लिए, लेकिन में फिर से सोचा कि वो जो video था इसमें थोडी information laps थी, इसलिए आज फिर से एक video बनाता हो, तो यह एक ड्राइंग है, compound wall का यह isolated footing है, tapizoidal footing है, tapizoidal footing में कई सारे engineers को उसकी content निकालने में थोड़े दिक्कत आती है, तो इसके लिए हमने आज वीडियो में यह जो आपके सामने footing है, वो आप देख सकते हो, तो इस तरह से footing की design है, पहले इस footing की design में हम जो जो उसके component है, उसको समझ लेते हैं, तो पहले यह इसका plan है, तो इस plan में एक दूसरा paint में मैंने drawing बनाया है, तो अब समझ लो कि यह जो plan है, इसमें यह जो footing का L है, यानि length और यह है width, और यह column size आई उसका L और B इसको बोलेंगे, और जो यह बाजू में जो footing दिखाए दे रहा है, उसमें जो यहां से लेके यहां तक जो height आएगी, इसको हम capital D और small d जो है, अपनी नीचे का जो rectangular portion बढ़ा जाएगा, उसको हम already बोलेंगे, और यह जो आएगा, यहां से sloping height, उसको हम edge से जानेंगे, तो यह जो footing का rule है, तो हम यह उसको, यह equation से solve करेंगे, h by 6, h हमने देख लिया, यह edge है, upon 6, a1 plus 4 am plus a2, यह equation से solve करने वाले है, a1 यानि एक area जो नीचे का portion होता है, यह वाला, यह वाला portion, a2 जो है, वो उपर वाला portion, और 4 am, यानि जो यह sloping height है, उसका हम ratio निकाल के जो भी आएगा, वो am कहलाएगा, तो चलिए, उसको कैसे मैंने excel में एक format तयार करके रखा है, वो भी आपको दिखा देता हूँ, तो यह format मैंने excel में तयार किया हुआ है, यह आपको description box में इसकी link मिल जाएगी, यहां से आप excel file डाउनलोड कर सकोगे, तो कैसे मैंने यह तयार किया है, वो समझ लेते हैं, feet और meter दोनों में यह काम आएगा, आप feet का map डालते जाओगे, automatically meter में convert होके पूरा जो volume है, trapezoidal footing का volume है, वो हमें मिल जाएगा, बाजू में एक image रखी है मैंने समझने के लिए, तो जो जो हम जो, यह form है अपना excel में जो मैंने यह एप बनाया है, L is equal to, यहाँ पर जो L है, L is equal to, यहाँ पर आप देख सकते हो, L is equal to 4 feet लखा है, तो हमने, यहाँ 4 feet हम लिख देंगे, enter करेंगे, तो direct यहाँ पर meter में convert हो जाएगा, meter में कैसे किया है, इसके लिए, इसके अपर click करेंगे, तो पता जलेगा, C for divided by 3.28, यानि, feet में से meter में convert करने के लिए, 3.28 से उसको divide किया है, अब देख लेते है, B, जो capital B है, वो भी आपको यहाँ पर capital B मिल जाएगा, 4 feet, यानि आपका footing 4 by 4 feet का है, तो यहाँ पर side में आप उसका meter में conversion देख सकते हो, अब आपको formula में डालना है, capital D, capital D अभी मैंने बताया था, यह जो height है, यहाँ पर भी दिख रहा है, और यहाँ पर में paint में भी मैंने आपको बताया था, यह small d जो है, यहाँ से उपर से dimension होगा, पूरा वो D कहलाएगा, तो वो D अपना है 1.5 feet, यह जो D है, वो है 1.5 feet, यह हमने डाल दिया 1.5 feet, automatically बाजू में आपको meter का माब भी मिल जाएगा, अब small d है, small d यह वाला d, 9 inches की depth है, यह small d आप देख सकते हो, यहाँ पर भी मैंने बताया था, कि यह जो आएगा मा यहाँ से लेके यहाँ तक, यह small d कहलाएगा, तो वो है 9 inch अभी हमारे प्लान के मुताबिक, तो यहाँ पर 9 inch हम उसको डाल देते हैं, यानि 0.75 feet, तो उसका मीटर में भी automatic calculation होगा है, अब putting का top जो है, small l और small b से हमें उसको जानेंगे, तो यह आप दो एक सकते हो, column का, जो side आपने capital l लिया है, वो ही side अपनी column की small l आएगा, और जो capital b लिया है, वो ही side पर अपना small b आएगा, इस तरह से payment में बताया है, कि जो अपना capital l है, उसी side हमारा small l आएगा, और जहाँ capital b है, वहाँ ही हमारा small b, हम उसको लेंगे, तो column की size अपनी है, 9 inch by 9 inch, अभी ये rectangle, ये footing का size 4 by 4 है, इसी लिए कोई फरक नहीं पड़ता, नहीं तो अगर ये l और b अलग-अलग होता, तो हमें जो यहाँ पे l पे दिया हो, है, उसके सामने यहाँ पे जो dimension होगा, वो ही लेना पड़ता, तो यहाँ पे हमें लेना है, small l is equal to 0.75, जो हमारी column की size है, 9 inch by 9 inch, तो हमने ये भी ले लिया, अब a1, जो हमारा equation था, equation में पहले मैंने बताया था, देखो, यह equation है, a1 plus 4 am plus a2, तो उसमें a1 कोई सा लेगा, a का meaning है area, तो हमारा area जो है, a1, l into b, जो हमारा नीचे का area आएगा, यह area आएगा, l into b, यह capital l into capital b, यह area हमें लेना है, तो यहाँ पे हम, l into b, हमने automatically xml में उसको data डाल दिया है, तो यहाँ पे c4 into c5, l into b, इसका value 4 into 4 is equal to 16 आगया, फिर small l into small b, जो है, column का उपर का size, उसका a2 area से नाम दिया है, तो उसका l into small l into small b is equal to automatically data यहाँ पे multiply होके आगया है, c10, आप उपर देख सकते हो, c10 into c11 row से लिया है, यह map, अगर आप उसके उपर double click करोगे, तो यह बताएगा, कि कौन से कौन से, यह blue और green में आप देख सकते हो, यह दोनों का गुनाकार है, और यह दोनों के गुनाकार से a2 का area में मिल जाएगा, फिर enter करेंगे, तो यह अभी आपको द्यान में रखना है, am कैसे निकालते हैं, am, am जो निकाला है, वो निकाला है, capital L plus L, यानि यह वाला L plus L, divide by 2, यानि उसका average ratio लिया है, यह 4 plus यहाँ पे जो आएगा, उसको divide किया है 2 से, और यहाँ पे capital B plus small b, divide by 2, यहाँ पे जो मापाया अपना capital B plus small b, divide by 2, वो जो area मिला है, वो हमें am मिला है, अब H, H कैसे find किया, तो H जो total height थी, D minus D किया, तो sloping height उसका मिल गया, D minus D is equal to, यह जो 0.75 यानि 9 inch, एक feet से 6 inches का हमारा total height था, उसमें से 9 inch बात किया, तो 0.75, हमने इतनी formula इसमें डाला था, देखो आप, L, B, D, D, और small l, small b, इतना ही हमें equation में डाला था, और पूरा आपको automatically यहाँ से मिल जाता है data, अब नीचे मैं दिखाता हूँ, quantity of trapezoidal footing, जो trapezoidal footing की जो quantity है, यह पूरा equation set होगा, उसमें h by 6, a1 plus 4 am plus a2, तो यह जो formula है, पूरा यहाँ पे, यह column में आपको मिल जाएगा, और नीचे जो है quantity of bottom box putting, क्योंकि यह तो sloping footing काम ने लिया, bottom का जो box था, यानि कौन सा box की बात कर रहा हूँ में, यह वाला box, यह वाला box, नीचे वाला, यह वाला जो box है, उसका, उसका तो आपको rectangle का पता है, L, B, और यह small d, वो लेगों को तो नीचे वाला box का आपको quantity मिल जाएगा, तो यहाँ पे नीचे वाला box का भी लिया है, और यह उपर sloping footing का भी लिया है, तो यह meter में भी यहाँ पे दिख सकता है आपको, और यह fit में भी, अब number of column, यानि ऐसे कितने column है, suppose हमारे पास 4 column है, तो 4 प्लस 4 हम data डाल देते हैं, तो हमारा total cubic foot कितना होता है, तो 67.5625, यानि जो पूरा quantity है, उसका वो मिला के आ जाएगा, 6.5625, तो यह equation से आप यह trapezoidal जो हमने excel में बना है, इससे आप आसानी से footing की quantity निकाल सकते हैं, इसका जो link है मैं उसको description में डालता हूँ, तो आप आसानी से यह download कर सकते हो, अपने PC में, अपने mobile में, और आसानी से trapezoidal footing की quantity निकाल सकते हो, मित्रों यह video आपको कैसा लगा, इस video में मुझे और क्या improvement करनी चाहिए, वो भी आप बता सकते हो, वीडियो अगर पसंद आया, अब तक आपने देखा, तो इसका मतलब पसंद आया, तो आप लाइक करे, शेर करे video, अपने दोस्तों के साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में, फसका मतलब।